तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आपके पास oppo का फ़ोन है और आप oppo के फ़ोन में आप sdcard डाल के रखे हैं, यानी कि memory card आपने डाल के रखा है और अपने memory card से किसी भी photo और वीडियो को अपने फ़ोन में लेना चाहते हैं या अपने फ़ोन से आप किसी भी photo और वीडियो को memory card पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो कैसे आप कर पाएंगे। जैसे आपके फ़ोन का जो स्टोरेज है वो आपका फुल हो गया है, तो अपने फ़ोन को खाली करने के लिए अपने फ़ोन से किसी भी photo और वीडियो को अपने memory card पर लेना चाहते हैं, memory card पर रखना चाहते हैं, memory card पर भेजना चाहते हैं तो कैसे आप भेजेंगे। जैसे हमारे पास ये एक oppo का फ़ोन है और हम यहाँ पर अपना फाइल मैनेजर ओपन करेंगे। अपना फाइल मैनेजर जब हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर देखने को मिलेगा फ़ोन स्टोरेज। तो हमारा फ़ोन स्टोरेज सिर्फ इतना यहाँ पर खाली है और हमारा ये sdcard है और हम अपने फ़ोन से अपना photo video अपने sdcard में लेना चाहते हैं तो कैसे हम ले पाएंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, जैसे आप यहाँ पर फ़ोन से memory card में लेना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप अपने sdcard से photo को अपने फ़ोन पर लेना चाहते हैं तो आप sdcard पर क्लिक करेंगे, यानी कि जिससे आप जिसमें ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम फ़ोन से memory card में देना चाहते हैं, भेजना चाहते हैं तो हम अपने फ़ोन पर क्लिक करेंगे। जब हम अपने फ़ोन पर क्लिक करते हैं तो हमारे फ़ोन के यहाँ पर सारे फोल्डर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ऑल फाइल पर क्लिक कर लेना है। जब आप ऑल फाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे के सारे photo video फोल्डर आ जाएंगे। आपको जो भी photo और वीडियो अपने sdcard में भेजना है वही आप यहाँ पर निकाल लेंगे। तो हम यहाँ पर क्लिक करके अपने उसी photo को निकाल लेते हैं। तो जैसे हम इस photo पर क्लिक करेंगे और हम आपको एक बार दिखा देते हैं कि हमारा ये कौन सा photo है। तो हमारा एक ये photo है और इस photo को हम अपने यानी कि हम अपने sdcard में भेजना चाहते हैं। तो यहीं पर आपको मिल जाता है एक शेयर का बटन और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एडिट और आपको शेयर वाले आपको बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप शेयर वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कट करने का ऑप्शन। अगर आपको नहीं मिलता है तो यहाँ से आपको इसे बैक करना है। आपको यहाँ पर इस पर कुछ देर दबा के रखना है कुछ इस तरीके से, तो आपके सामने इस तरह का एक पेज आ जाएगा और यहाँ पर मिल जाता है आपको एक कट करने का ऑप्शन और यहाँ पर मिल जाता है copy करने का ऑप्शन। अगर आप copy करना चाहते हैं कि आपके फ़ोन में भी ये photo बना रहे और आपके sdcard में भी यह photo copy हो जाए तो आप copy पर क्लिक करेंगे। अगर आप move करना चाहते हैं आपके फ़ोन से हट कर आपके memory card पर आ जाए तो यहाँ पर आपको कट पर क्लिक करना है। जब आप कट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ से आपको देखने को मिलेगा पेस्ट और एक न्यू फोल्डर। तो यहाँ पर आपको अभी बैक आना है, कुछ भी नहीं करना है। और जैसे आप यहाँ से बैक आ जाएंगे अपने इसी पेज पर आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको अपना sdcard सेलेक्ट करना है।
जब अपना sdcard यहाँ से आप ओपन करेंगे तो आपका sdcard यहाँ पर ओपन हो जाएगा और अपने memory card के यानी कि sdcard के किस फोल्डर में आप लेना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए हम इस एक मूवीज़ के नाम से है, हम इस पर क्लिक करेंगे, इसमें कोई भी photo नहीं है और वही photo हम यहाँ पर रखना चाहते हैं तो हम यहाँ पर पेस्ट पर क्लिक करेंगे। तो हम पेस्ट पर क्लिक करते हैं तो वही photo हमारा यहाँ पर आ चुका है हमारे sdcard में। अब यहाँ से हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद अगर हम अपने यहाँ पर फ़ोन का स्टोरेज ओपन करते हैं और यहाँ पर अपना वही photo देखते हैं पिक्सल लैब पर जाके, यानी कि जिस फोल्डर में था और वही हम देख लेते हैं, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से वो photo गायब हो चुका है और वही photo हमारे memory card पर आ चुका है। हम इस पर क्लिक करेंगे और मैंने मूवी फोल्डर के अंदर रखा है, यानी कि ये है मूवी फोल्डर, हम इस पर क्लिक करेंगे तो वही photo हमारा यहाँ पर आ चुका है, वहाँ से move हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप किसी भी फ़ोन के अंदर जो आपके पास oppo का है, अपने फ़ोन से memory card पर आप photo को move कर पाएंगे, copy कर पाएंगे और सेम इसी प्रकार अपने sdcard से photo video अपने फ़ोन पर भी आप move या copy कर पाएंगे। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको डिटेल्स में पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन ऑन कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई अगला वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और उस वीडियो को आप देख पाएँ सबसे पहले। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।